सजर आपका नाक बहुत ही चोड़ा है यहां से चोड़ा हो सकता है मिडल धड़ में इसे चोड़ा हो सकता है तो जो नाग आपका बहुत वाइड है चोड़ा है उसकी सज़री जो होती है और उसका करेक्षन होता है उसको हम वाइड नोज राइनोप्लस्टिक वह लिए आप कौन से स्ट्रॉक्चर का मॉडिफाइड करते हैं आपका नाग की बीथ कौन से पार्ट में ज्यादा है जैसे अगर अगर मीडल सबस्दमें हैं तो मेंद्ध क्या है अगर करने तो बेसंटियाद करते हैं तो अपकी नाथ की bad श्यादा बीद ह savoir कि इसके सबसे आपके डॉक्टर्सकों सिलेक करके आपकी फ्रोसीजर करता है और इसमें जो आपकी सरजरी कि प्री उपरेटीव केर इसके रिजल्स कॉंप्रिकेशन्स और रिकवरी वह नॉर्मल रनील परास्य जैसी ही होती है तो इसके लिए हमारा अलग से यूटुब के वीडियो है जिसकी लिंक हमने नीचे दिस्क्रिप्शन में दी हुई है जो आप देख सकता है वाइड नोस जब करेक्ट होता है तो आपका नाख का शेप पतला होने से आपका जो नाख है पॉइंटेड और अच्छा दिख सकता है इसके अरवा इसकी जो आपकी जो प्रोफाइल और सामने से जो फोटो होती है उसमें भी काफी चेंज आप कर सकता है और आपकी नाख की नीचे का पार्ट कम हो जाने से भी अपका नाख अच्छा दिख सकता है वाइड नोस राइनोप्रास्टिक के लिए अगर कोई पेसेंस आपका कॉ किता है तो इसमें ज्यादा चेंजिस कुछ नहीं करने पड़ते हैं तो यह सरजरी सिंपल हो सकती है लेकिन अगर आपका और यह सब किया तो इसके लिए नॉर्मल रिकावरी भी आपको लग सकती है तो अगर आप वाइड नोस के लिए सोच रहे हैं तो एलिगन्स क्लीनिक है सुबे आट से लेके सामके आट के बीच कॉल या वाट्साप करके और अपने आपका अमोले से मैं निकाल के यह वीडियो देखा इसके लिए आपका धन्यवाद का अमोले से लेके लेके लो तक्राइड निका निकाल के लीच रहे हैं निकाल को अभर को लिए आपका गला दूलें यागर आपका निकाल को भीच रहे हैं झाल